नमस्कार साथियों, मैं Seema Gupta आज फिर आप सभी के बीच सामान्य विज्ञान से संबंधित महत्वपूर्ण क्लास को लेकर आई हूँ और आज के इस क्लास में ध्वनि की विशेषता के संबंध में बताने वाली हूँ। पिछली क्लास में मैंने ध्वनि की विशेषता को आरंभ किए थी और उसमें आपको तमाम प्रकार की ऐसी विषय सामग्री बताई जो कि परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण था। और इस क्लास में मैं पुनः ध्वनि की विशेषताओं पर प्रकाश डाल रही हूँ अगले भाग पर। और इस क्लास में आप ध्वनि की विशेषता में अपवर्तन को जानेंगे, विवर्तन को जानेंगे और व्यतिकरण को जानेंगे। प्रायः परीक्षाओं में इस प्रकार के प्रश्न ज़रूर पूछे जाते हैं और जब आप इस पर कमांड किए रहते हैं तो निश्चित रूप से इसका उत्तर सही देते हैं। तो अपवर्तन क्या है? ध्वनि तरंग का एक माध्यम से दूसरे माध्यम तक चलने में अपवर्तन की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। विभिन्न माध्यमों एवं विभिन्न ताप पर ध्वनि की चाल में आप असमानता देखेंगे। अब इसका दैनिक जीवन में उदाहरण देखिए। दिन में ध्वनि का केवल ध्वनि स्रोत के पास के क्षेत्रों में सुनाई देता है, जबकि रात्रि में दूर तक हमें सुनाई देता है। अर्थात वह क्यों होता है? अपवर्तन के कारण। परीक्षा में यदि पूछेगा कि दिन में ध्वनि का केवल ध्वनि स्रोत के पास के क्षेत्रों में ही सुनाई देता है, जबकि रात्रि में दूर तक हमें आवाज़ सुनाई देती है और चार ऑप्शन आपको दे दिए जाएँगे, तो फिर उत्तर आपका हो जाएगा अपवर्तन के कारण। अब आते हैं विवर्तन। विवर्तन क्या है और दैनिक जीवन में क्या इसका उपयोग है? जब ध्वनि के तरंग दैर्घ्य एक मीटर की कोटि में कोई अवरोध उत्पन्न होता है, जी हाँ साथियों, जब ध्वनि के तरंग दैर्घ्य एक मीटर की कोटि में कोई अवरोध उत्पन्न होता है तो ध्वनि अवरोध के किनारे से मुड़कर आगे बढ़ जाता है, इसे ही हम ध्वनि का विवर्तन कहते हैं। अब उदाहरण देखिए, आप देखते होंगे कि जब आप बाहर से आने वाली आवाज़ दरवाज़ों, खिड़कियों आदि पर मुड़कर हमारे कानों पर पहुंचती है, ये क्यों होता है? विवर्तन के कारण ही। जी हाँ साथियों, बाहर से आने वाली आवाज़ दरवाज़ों, खिड़कियों आदि पर मुड़कर हमारे कानों तक पहुँच जाती है, वह विवर्तन के कारण ही होता है। अब हम आते हैं व्यतिकरण के बारे में जानने के लिए। जब समान आयाम आवृत्ति की दो आवाज़ एक साथ किसी स्थान पर पहुंचती है तब उस पर ध्वनि ऊर्जा का पुनः वितरण हो जाता है, इसे ही हम ध्वनि का व्यतिकरण कहते हैं। तो साथियों, आप इस क्लास को गौर से समझिएगा, और प्रैक्टिस ज़रूर करिएगा। जितने भी पूर्व के क्वेश्चन इस चैप्टर से आए हुए हैं ध्वनि की विशेषताओं से, तो उसे आप ज़रूर हल करिएगा। मेरे द्वारा आप सभी को छोटा छोटा क्लास इसलिए लाया जा रहा है ताकि आप सहजता के साथ अपने विषय पर काम कमांड कर सकें। और इसी के साथ आप सभी को बताना है कि मेरे द्वारा आप सभी को दिशा निर्देश क्लास भी लिया जा चुका है, जिसमें बताया गया है कि किस विषय से संबंधित कौन सा पुस्तक पढ़ना आपके लिए लाभदायक होगा परीक्षाओं में सफलता के लिए। तो अवश्य ही मेरे द्वारा जो आपको क्लास प्रदान किया जा रहा है उस चैप्टर को अपने संबंधित पुस्तक से भी अवश्य अध्ययन करें ताकि आपका कोई भी क्वेश्चन गलत न होने पाए। तो इसी क्लास के साथ साथियों, मैं सीमा गुप्ता आज आप सभी से विदा लेती हूँ। नमस्कार।